नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे नए YouTube channel A S education classes में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए पर्यावरण से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसका ये भाग है नंबर चार। इससे पहले हम भाग एक, दो और तीन अपलोड कर चुके हैं, जिन्हें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूं। पहला क्वेश्चन है, यदि जैव मंडल में से कार्बन डाइऑक्साइड हटा दिया जाए तो प्रभावित होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कार्बन डाइऑक्साइड का हमारे वायुमंडल में प्रतिशत होता है वो जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत होता है। नाइट्रोजन का जो प्रतिशत होता है वो सेवेंटी एट परसेंट होता है। ऑक्सीजन का जो प्रतिशत होता है वो ट्वेंटी वन परसेंट होता है। कभी-कभी twenty point seven eight percent भी अपन कह सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग पेड़ पौधे अपने भोजन बनाने के लिए करते हैं। पेड़ पौधे जिस प्रोसेस के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं उसे हम फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। और प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर यानी एच टू ओ, सूर्य का प्रकाश और क्लोरोफिल की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों अगर पेड़ पौधे ऑक्सीजन का प्रयोग ना करें तो वे अपना भोजन नहीं बना पाएंगे। इसीलिए अगर पेड़ पौधे अपना भोजन बना लेते हैं तो हम उनको, इसीलिए हम उनको प्रोड्यूसर यानी उत्पादक बोलते हैं। और पेड़ पौधों पर ही जीव जंतु सब निर्भर करते हैं। प्राथमिक उपयोगिता और द्वितीय उपयोगिता, तृतीय उपयोगिता, ये सभी पेड़ पौधों द्वारा बनाए हुए भोजन पर निर्भर करते हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे वो होंगे उत्पादक, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा उत्पादक यानी प्रोड्यूसर। अगला क्वेश्चन है, नदियों, झीलों और जलाशयों का जल क्या कहलाता है? वायुमंडलीय जल, धरातलीय जल, समुद्री जल, इनमें से कोई नहीं। यानी वायुमंडलीय जल जो वायुमंडल में पाया जाता है जैसे जलवाष्प वगैरह, धरातलीय जल जो धरातल पर पाया जाता है जैसे नदियों, झीलों, जलाशयों, तालाब का जल, और तीसरा समुद्री जल जो समुद्र में पाया जाता है, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा धरातलीय जल। अगला क्वेश्चन है, मीथेन का सबसे बड़ा कृषि सोर्स क्या है? यानी मीथेन सबसे ज़्यादा किसमें पाई जाती है? तो सबसे पहला मैं आपको बता दूं कि मीथेन का जो सूत्र होता है वो सी एच फोर होता है। ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन यानी संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। तो पहला है इसका गेहूं की खेती, मक्का की खेती, धान की खेती, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा धान की खेती, इसका सबसे बड़ा कृषि सोर्स होता है। अगला क्वेश्चन है, महासागरीय जल का प्रमुख उपयोग है, यानी महासागर जल का प्रमुख उपयोग हम किस किस में करते हैं? तो पहला ऑप्शन है मत्स्य उद्योग में, दूसरा है जल परिवहन में, तीसरा है नमक उद्योग में, चौथा उपयुक्त सभी में। तो दोस्तों हम मत्स्य उद्योग में, जल परिवहन और नमक उद्योग, इन तीनों में ही महासागरीय जल का प्रयोग करते हैं। अतः इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर यानी डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक हाइड्रोकार्बन प्रदूषक कौन सा है? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हाइड्रोकार्बन वे सबस्टांस यानी वे पदार्थ होते हैं जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर के बने होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, पहला है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और दूसरा है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को हम संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को हम असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो ये चारों ऑप्शन में ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन है। तो इसमें पूछ रहा है कि सबसे ज़्यादा इनमें हाइड्रोकार्बन है, प्रदूषक कौन है जो प्रदूषण फैलाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, मीथेन सी एच फोर, ये सबसे ज़्यादा प्रदूषण फैलाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, कृषि की सफलता मुख्यतः निर्भर करती है कृषि यंत्रों पर, अच्छी मिट्टी पर, खाद पर, रोगनाशी दवाओं पर। तो दोस्तों इन चारों ऑप्शनों कृषि पर मुख्यतः कृषि पर निर्भर करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट आंसर होगा इसका अच्छी मिट्टी पर, गुड सॉइल। गुड सॉइल अगर होगी, अच्छी मिट्टी होगी तो उसकी कृषि की सफलता उस पर सबसे निर्भर करती है, क्योंकि अच्छी मिट्टी होगी उसमें सारे पोषक तत्व उचित मात्रा में मिले हुए होंगे, तो जब हम कृषि करेंगे तो उसकी उत्पादक क्षमता ज़्यादा होगी। अतः इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अच्छी मिट्टी। अगला क्वेश्चन, अचानक प्रकट होने वाली आपदा है, यानी कि ऐसी डिजास्टर जो अचानक उत्पन्न होती है। पहला सुनामी, जिसको T S U N A M I इसकी स्पेलिंग होती है, सूखा, महामारी, युद्ध। तो सुनामी जो होती है वो अचानक उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन, मनुष्य का हृदय स्थित होता है, यानी कि मनुष्य का हृदय कहाँ पर सिचुएटेड होता है हमारी बॉडी में? तो छाती के दाएँ ओर यानी right side of the chest, पेट में, स्टोमक में, पीठ की ओर, बैक साइड, छाती के बाईं ओर यानी left side of the chest. तो दोस्तों हमारा जो हृदय है उसका मुख्य कार्य होता है ब्लड को पूरे शरीर में पंप करना। हमारा हृदय अशुद्ध रक्त को शरीर से इकट्ठा करता है और उसको शुद्ध होने के लिए लंग्स में भेजता है। जब वहाँ से फिर वापस इकट्ठा करता है शुद्ध रक्त को और पूरी बॉडी में फिर फैलाता है। हमारा रक्त शुद्ध होता है लंग्स में यानी कि फेफड़ों में। अतः इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छाती के बाईं ओर हमारा हृदय स्थित होता है। अगला क्वेश्चन, रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? रिकेट्स, तो दोस्तों विटामिन के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। विटामिन की खोज सी फंक नामक वैज्ञानिक ने सन 1911 में की थी। विटामिन दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है जल में घुलनशील विटामिन और दूसरा होता है वसा में घुलनशील विटामिन। तो जल में दो विटामिन घुलनशील होते हैं, विटामिन बी और सी। और वसा में चार विटामिन घुलनशील होते हैं, ए, डी, ई, के। तो विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी रोग, विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी रोग, और विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी, विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स रोग। तो इसमें पूछा है रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा विटामिन डी। अगला क्वेश्चन, भारत की पूर्व दिशा में कौन सा समुद्र है? तो भारत के पूर्व पूर्व दिशा में ये राज्य हैं असम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और हमारा कलकत्ता यानी पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल की साइड में ही बंगाल की खाड़ी है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अरब सागर है वो आपका पश्चिम में है, दक्षिण में हिंद महासागर है। अगला क्वेश्चन, हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदी है, यानी ऐसी नदी जो हिमालय पर्वत से निकलती है। तो हिमालय पर्वत से हम जानते हैं दोस्तों गंगा नदी का उद्गम हिमालय पर्वत से यानी गंगोत्री से हुआ है। नर्मदा, क्षिप्रा और चंबल ये मध्य प्रदेश की नदियाँ हैं। अगला क्वेश्चन, मसूर है, मसूर क्या है? तिलहन है, अनाज है, दलहन है, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मसूर एक दाल है जो लेगुमिनेसी कुल का पौधा है और इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला है, मानव निर्मित रेशा कौन सा है, यानी कि जो मानव ने बनाया है, ऊन, रेशम, कपास, रेयॉन। तो दोस्तों रेयॉन जो रेशा है वो मानव के द्वारा बनाया गया है, यानी इसको कृत्रिम रेशा भी कहते हैं। ऊन जंतुओं से प्राप्त होती है, रेशम भी जंतुओं से प्राप्त होता है, कपास पेड़ पेड़ पौधों से प्राप्त होता है। कपास की फसल के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन, नशा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। नशा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? 8 सितंबर, 11 जुलाई, 31 मई, 5 जून। 31 मई को नशा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, उड़ीसा का नृत्य का क्या नाम है? रूप नृत्य, मटकी नृत्य, धानकूट नृत्य, ओडिसी नृत्य। तो दोस्तों जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ओडिसी नृत्य उड़ीसा का नृत्य मुख्य नृत्य होता है। अगला क्वेश्चन, संक्रामक रोग के जीवाणु फैलते हैं वायु द्वारा, जल द्वारा, कीट द्वारा, उपयुक्त सभी द्वारा। देखो संक्रामक रोग के मैंने आपको बताना चाहूंगा कि संक्रामक रोग वे रोग होता है जो एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलते हैं, और असंक्रामक रोग वे रोग होते हैं जो एक दूसरे के संपर्क में आने से नहीं फैलते हैं। तो दोस्तों संक्रामक रोग उपयुक्त तीनों वायु द्वारा, जल द्वारा, कीट द्वारा फैलते हैं, अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा।
अगला क्वेश्चन, भूकंप आने पर जाना चाहिए घर की छत पर, कमरे के कोने में, ऊंची इमारत के नीचे, पेड़ के नीचे। तो दोस्तों अगर भूकंप आता है तो हमें कमरे के कोने में जाना चाहिए, जो सबसे सुरक्षित जगह होती है। घर की छत बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है, ऊंची इमारत बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है, पेड़ के नीचे बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। अगला क्वेश्चन, बाढ़ आती है अधिक वर्षा से, बांध टूटने से, पहाड़ों की बर्फ पिघलने से, उपयुक्त सभी से। तो दोस्तों अधिक वर्षा से भी बाढ़ आती है, बांध टूटने से भी बाढ़ आती है, पहाड़ों की बर्फ पिघलने से भी बाढ़ आती है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, पौधे को मिट्टी से बांधे रखता है तना, पत्ती, फूल, जड़। तो दोस्तों तना, पत्ती, फूल ये मिट्टी के ऊपर वाले भाग होते हैं और मिट्टी के नीचे वाला भाग होता है जड़ यानी रूट। ये पौधे को मिट्टी से बांधे रखता है, ये फुल सपोर्ट करता है, ये मुख्य भाग होता है। वैसे तो मुख्य भाग ऊपर वाले तीन होते हैं, लेकिन पौधे को मिट्टी से बांधने के रखने के अनुसार ये जड़ मुख्य भाग होती है। अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, पौधे का प्रजनन भाग है यानी पौधा प्रजनन कैसे करता है? तो सबसे पहला ऑप्शन है फूल, तना, जड़, पत्ती। तो दोस्तों फ्लावर जो होता है वो पौधे का प्रजनन भाग होता है, क्योंकि फूल से ही फल बनते हैं और फल से फल में होते हैं बीज, और बीजों को जब अपन मिट्टी में डालते हैं वे अंकुरित होते हैं तो पौधा बनाते हैं, फिर पेड़ बनाते हैं। तो यही पौधे का प्रजनन भाग यानी रिप्रोडक्टिव पार्ट कहलाता है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये इस, हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे 20 क्वेश्चनों के साथ। हमारे वीडियो को यार हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहिए। दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।